हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस नए यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है THE LEARNING CIRCLE। दोस्तों आज हम English grammar का एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर conjunction शुरू करने जा रहे हैं। दोस्तों conjunction अर्थात समुच्चय बोधक या समुच्चय। दोस्तों ऐसे कुछ शब्द होते हैं जो दो सेंटेंस को, दो वाक्य को, दो क्लोज को जोड़ने का काम करते हैं, उनको CONJUNCTIONS कहा जाता है। दोस्तों conjunction को हम डिटेल से पढ़ेंगे। इसको शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं CONJUNCTIONS। सबसे पहले दोस्तों मैंने डेफिनेशन लिखी हुई है, conjunction दो या दो से अधिक शब्दों या वाक्यों को आपस में जोड़ने का काम करते हैं। जी हाँ दोस्तों, दो या दो से अधिक शब्दों को, वाक्यों को या क्लोज को ये जोड़ने का काम करते हैं। अब दोस्तों कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं किस तरह से ये जोड़ते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल्स लिखा हुआ है दोस्तों, God made the country and man made the town. अब दोस्तों यहाँ पर एंड से दो अलग अलग सेंटेंस को जोड़ा गया है, God made the country and man made the town. ये दोस्तों एक कविता है जो कि विलियम कॉपर जी ने लिखी थी, उस कविता की ये लाइन है। तो दोस्तों समझाने की यहाँ पर बात ये है कि जो एंड से यहाँ पर जो दो सेंटेंस को जोड़ा गया है, तो एंड यहाँ पर क्या है दोस्तों, एक conjunction है। इसी तरह से नीचे he is honest and she is intelligent, वह ईमानदार है और वह इंटेलिजेंट है। अब दोस्तों यहाँ पर एक लड़का और एक लड़की की बात हो रही है, उन दोनों के बारे में जब यहाँ पर बताया गया तो दोस्तों जब इन दोनों सेंटेंस को जोड़ा गया तो कैसे जोड़ा गया, एंड से जोड़कर इन दोनों सेंटेंसों को जोड़कर एक वाक्य कंप्लीट किया गया। इसी तरह नीचे Ram as well as Shyam will come. अब दोस्तों यहाँ पर राम और श्याम दो अलग अलग शब्द थे, दो अलग अलग नाउन, दो अलग अलग नाम थे, इन दोनों को एज वेल एज से जोड़ा गया, राम साथ ही साथ श्याम आएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर एज वेल एज क्या है, conjunction है। इसी तरह ऊपर एंड क्या है, conjunction है। तो दोस्तों यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि conjunction क्या होते हैं, जो दो वाक्यों को जोड़ें, दो दो शब्दों को जोड़ें या दो क्लोज को जोड़ें। दोस्तों क्लोज का मतलब होता है उपवाक्य। आगे दोस्तों conjunction मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, मैंने लिखा हुआ है conjunction मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला लिखा हुआ है कोऑर्डिनेटिंग conjunction, उसके बाद दूसरा लिखा हुआ है सब ऑर्डिनेटिंग conjunction, उसके बाद दोस्तों तीसरा लिखा हुआ है कोरिलेटिव conjunction. अब दोस्तों कोऑर्डिनेटिंग conjunction क्या होते हैं, ये इक्वल रैंक्स के दो क्लोज को जोड़ने का काम करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जो दो वाक्यांश होते हैं, उपवाक्य होते हैं, उनको ये जोड़ने का काम करते हैं और ये इक्वल रैंक के दो ऐसे वाक्यांशों को जोड़ने का काम करते हैं। दोस्तों किस तरह से एग्जाम्पल से लिखा हुआ, he read the notes and return it to me, उसने नोट्स पढ़े और मुझको वापस दे दिए। एंड से जोड़ा यहाँ पर और मुझको वापस दे दिए।
इसी तरह दोस्तों नीचे लिखा हुआ he came to meet me but I was not at home, वो मुझसे मिलने आया पर मैं घर पर नहीं था। और दोस्तों यहाँ पर जो बट है, बट क्या काम कर रहा है, conjunction का काम कर रहा है और दो अलग-अलग क्लोज को जोड़ने का यहाँ पर ये काम कर रहा है। इसी तरह नीचे लिखा हुआ है दोस्तों he she work hard yet she failed, उसने कड़ी मेहनत की तो भी फिर भी वह फेल हो गई। तो दोस्तों यहाँ पर येट क्या कर रहा है, वही conjunction का काम येट कर रहा है। अब दोस्तों सबऑर्डिनेटिंग में क्या होता है, सबऑर्डिनेटिंग conjunction में इन conjunction के द्वारा ऐसे एक क्लोज को दूसरे क्लोज से जोड़ा जाता है जिसके बिना वे अपना अर्थ व्यक्त नहीं कर सकते, दूसरे क्लोज पर पूरी तरह आश्रित होते हैं। इस तरह के वाक्यों में प्रिंसिपल क्लोज और सबऑर्डिनेट क्लोज होता है। जी हाँ दोस्तों, दो इस तरह के उपवाक्य होते हैं जो एक दूसरे के बिना अपना अर्थ प्रकट नहीं कर सकते। इसमें दोस्तों एक प्रिंसिपल क्लोज होता है, मुख्य क्लोज जिसे कहते हैं, और एक दोस्तों सबऑर्डिनेट होता है, उसका सहायक होता है। नीचे लिखा हुआ है दोस्तों इसके example, if you work hard you will succeed, you will succeed, तुम सक्सेस होगे, तुम सफल होगे यदि तुम कड़ी मेहनत करोगे। इसी तरह नीचे लिखा हुआ है since I was busy I could not call you up, मैं व्यस्त था इस कारण मैं आपका फ़ोन, मैं आपको फ़ोन नहीं कर सका। अब दोस्तों यहाँ पर सिंस और इफ़ क्या है, ये भी CONJUNCTIONS हैं और कौन से सबऑर्डिनेटिंग CONJUNCTIONS. इसी तरह दोस्तों नीचे लिखा हुआ है कोरिलेटिव CONJUNCTIONS, जो conjunction जोड़े यानी पेयर्स में प्रयोग होते हैं कोरिलेटिव CONJUNCTIONS कहलाते हैं। Either or, neither nor, both and, not only but also, though, yet, whether or. नीचे दोस्तों एग्जाम्पल के माध्यम से बताने की कोशिश की है। Neither his friends nor his parents knew about his evil intention, ना ही उसके दोस्त और ना ही उसके माता पिता उसके जो उसका बुरा इंटेंशन है, बुरा इरादा है, उसके बारे में जानते हैं। इसी तरह I don't know whether he will come or not, मैं नहीं जानता या कि वो आएगा या नहीं। अब दोस्तों बारी बारी से प्रत्येक conjunction का हम यूज़ देखेंगे, किस तरह से इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों सबसे पहला मैंने जो conjunction लिया हुआ है वो लिया हुआ है एंड। दोस्तों एंड का जो मतलब होता है वो हम सब जानते हैं, इसका मतलब होता है और। और दोस्तों इसका किस तरह से प्रयोग किया जाता है, किस तरह से एंड यूज़ होता है, नीचे चार एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझाने की कोशिश की गई है। सबसे पहला एग्जाम्पल मैंने लिया हुआ है दोस्तों, he is both intelligent and hard working. He is both intelligent and hard working, वो इंटेलिजेंट भी है और हार्ड वर्किंग भी है, कड़ी मेहनत करने वाला भी है। तो दोस्तों एंड ने यहाँ पर दो सेंटेंसों को जोड़ा और उसकी पूरा एक नया सेंटेंस बनाया। इसी तरह नीचे Ram and Shyam are playing cricket. अब दोस्तों यहाँ पर राम एंड श्याम, राम एंड श्याम। अब दोस्तों एंड से जब भी जोड़ा जाए कि, किन्हीं दो नाउनों को, किन्हीं दो सेंटेंसों को, तो दोस्तों वो आगे जो भी वर्ब आएगी वो प्लूरल हो जाएगी। जैसा कि इस वाक्य में हम देख सकते हैं Ram and Shyam are playing, क्या लिखा हुआ है? आर प्लेइंग, ना कि इज प्लेइंग, क्योंकि राम और श्याम यहाँ पर दो व्यक्ति हो गए वो जुड़कर, राम और श्याम खेल रहे हैं। इसी तरह नीचे लिखा हुआ he is honest and she is intelligent. अब दोस्तों यहाँ पर दो वाक्यों को जोड़ा गया है, ही इज़ ऑनेस्ट वो ईमानदार है, एंड शी इज़ इंटेलिजेंट वो जो लड़की है वो इंटेलिजेंट है। इसी तरह नीचे he read the notes and return it to me, ये ऊपर भी दोस्तों मैंने बताए थे, वही एंड के एग्जाम्पल्स थे, उनको ही नीचे लिखा हुआ है वापस, he read the notes and return it to me. अब दोस्तों अगला जो conjunction मैंने लिखे हुए हैं वो चार लाइन से लिख लिए हैं। सबसे पहला लिखा हुआ है एज वेल एज, इसका दोस्तों जो हिंदी में मीनिंग होता है साथ ही साथ। इसी तरह दोस्तों एज सून एज जैसे ही जो ही, इसका हिंदी में ये अर्थ होता है। इसी तरह एज लॉन्ग एज इसका अर्थ होता है जब तक कि। इसी तरह एज फार एज इसका मतलब होता है जहाँ तक कि। अब दोस्तों इनके एग्जाम्पल देख लेते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल मैंने लिखा हुआ है Ram as well as Shyam is coming. अब दोस्तों यहाँ पर क्या लगाया हुआ है, वर्ब इज लगाई हुई है। चूँकि दोस्तों एंड के अलावा इन जो conjunction लिखे हुए हैं इनसे जब जोड़ा जाए तो दोस्तों वहाँ पर वर्ब सिंगुलर ही प्रयोग में आती है। Ram as well as Shyam is coming. और दोस्तों वर्ब आगे वाले के हिसाब से, सॉरी मैंने गलत बोल दिया, सिंगुलर ही प्रयोग में आती है। दोस्तों जो फर्स्ट सब्जेक्ट होता है उसके अनुसार यहाँ पर वर्ब आती है। यदि यहाँ पर आई होता दोस्तों तो पीछे क्या आता, एम आता। यहाँ पर क्या आता, एम आता। तो Ram as well as Shyam is coming. इसी तरह दोस्तों नीचे लिखा हुआ है I as well as my parents am coming, जैसा कि नीचे दोस्तों मैंने ऊपर बताया था वही सेंटेंस उसमें का नीचे लिखा हुआ है I as well as my parents am coming, मैं साथ ही साथ मेरे माता पिता आ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एम किसके लिए लगाया गया, आई के लिए। तो इस तरह के दोस्तों जो conjunction से जोड़ा जाता है वहाँ पर वर्ब फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। इसी तरह दोस्तों नीचे as soon as it rains farmer will sow the seeds, जो ही जैसे ही बरसात होती है फार्मर्स क्या करते हैं दोस्तों, सीड्स यानी कि बीज बोते हैं। अगला दोस्तों लिखा हुआ है as soon as we get the tickets we will send them to you, जो ही हम टिकट, हमको टिकट मिलेंगे हम वो आपको भेज देंगे। अगले में लिखा हुआ है दोस्तों I will remember that film as long as I live, मैं उस फिल्म को याद रखूँगा जब तक कि मैं जिंदा रहूँगा। तो दोस्तों एज लॉन्ग एज का प्रयोग किस तरह से किया जा रहा है, एज सून एज का, एज वेल एज का किस तरह से किया जा रहा है आप देख सकते हैं। इसी तरह नीचे I will like him as long as he keeps you happy, मैं उसको पसंद करता रहूँगा जब तक वो आपको खुश रखता है।
इसी तरह नीचे दोस्तों लिखा हुआ है as far as I know Mister Alishan is a good man indeed. ये दोस्तों I N D double E D indeed, यहाँ तक कि मैं जानता हूँ मिस्टर अलीशान एक अच्छे आदमी हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कैसे एज फार एज का प्रयोग किस तरह से होता है, जहाँ तक कि। इसी तरह नीचे as far as possible I avoid talking with my parents, जहाँ तक कि संभव है मैं अपने माता पिता से बात करना अवॉइड करूँगा या करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर समझाने की बात ये है कि as far as, as long as, as soon as, as well as, ये जो CONJUNCTIONS होते हैं ये किस तरह से प्रयोग किए जाते हैं, इनका हिंदी अर्थ क्या है दोस्तों, क्योंकि जब ये चारों ऑप्शंस में आते हैं तो कन्फ्यूज़न होता है। एज सून एज का मतलब और एज फार एज का मतलब, ये सब मतलब अलग-अलग होते हैं। जैसा कि एज सून एज ऊपर लिखा भी हुआ है जैसे ही, और एज फार एज यहाँ तक कि, एज लॉन्ग एज जब तक कि, एज वेल एज साथ ही साथ। आगे दोस्तों अगला जो conjunction समझाने की कोशिश की गई है वो है बट। दोस्तों बट तो इजी है, वैसे सब लोग इससे परिचित हैं ज़्यादातर लोग। दोस्तों इसके दो एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं और बट का जो हिंदी मतलब होता है वो होता है परंतु या किंतु भी कह सकते हैं हम। He is rich but he is honest, he is not happy, he is rich but he is not happy. वो अमीर है पर वो परंतु वो खुश नहीं है। इसी तरह he is old but he is strong, वो बूढ़ा है फिर भी वो स्ट्रोंग है। तो दोस्तों परंतु किंतु फिर भी इस तरह के इसका हिंदी अर्थ निकलता है। और दोस्तों बट जो होता है वो आगे वाले सेंटेंस का एक तरह से नेगेटिव होता है, उसका अपोजिट होता है। जो आगे वाले सेंटेंस में बात लिखी है उसकी बात अपोजिट बताता है। दोस्तों अगला जो लिखा हुआ है हैंस और सो, दोस्तों इन दोनों का जो हिंदी मीनिंग निकलता है वो निकलता है इसलिए। क्या निकलता है? इसलिए। The shop was closed hence we couldn't get clothes. Shop बंद थी, दुकान बंद थी, इसलिए हम कपड़े नहीं पा सके, ले सके। तो दोस्तों हैंस का मतलब क्या निकलता है? इसलिए। इसी तरह नीचे लिखा हुआ है he is sick hence he is talking taking medicine, वो बीमार है इसलिए वो मेडिसिन ले रही है। तो दोस्तों यहाँ पर हैंस का मतलब क्या निकला? इसलिए। इसी तरह he is intelligent boy so he will definitely do it, वो एक होशियार लड़का है इसलिए वो निश्चित रूप से ये करेगा। तो दोस्तों सो और हैंस का जो मतलब निकलता है वो क्या निकलता है? इसलिए मतलब निकलता है। और ये भी क्या करते हैं दोस्तों, CONJUNCTIONS दो सेंटेंसों को, दो शब्दों को जोड़ने का काम करते हैं। अगले दोस्तों जो CONJUNCTIONS लिखे हुए हैं देयरफॉर और दैट्स वाई, इनका दोस्तों जो हिंदी मीनिंग है वो है इस कारण से। अब दोस्तों देयरफॉर और दैट्स वाई, इन दोनों का ही जो हिंदी मीनिंग निकलता है वो निकलता है इस कारण से। अब दो एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, he was uneducated that's why he is talking like this. वो अनएजुकेटेड है, पढ़ा लिखा नहीं है, इस कारण से वो इस तरह की बातें कर रहा है, इसी तरह, इस तरह से बातचीत कर रहा है। इसी तरह the houses are made of mud therefore they couldn't bear the flood. जो घर थे वो मिट्टी के बने हुए थे, इस कारण से वो बाढ़ को नहीं सह सके। तो दोस्तों इनका जो हिंदी मीनिंग निकलता है वो क्या निकलता है, दैट्स वाई और देयरफॉर का इस कारण से। आगे दोस्तों चार और CONJUNCTIONS लिखे हुए हैं, एज, सिंस, बिकॉज और फॉर। दोस्तों इन का चारों का ही मतलब क्या निकलता है, क्योंकि और चूंकि, क्योंकि और चूंकि। अब दोस्तों जो फोर है, फोर conjunction भी होता है और प्रपोजिशन भी होता है। प्रपोजिशन में दोस्तों फोर का मतलब निकलता है के लिए, जैसे I made this for you, मैंने ये आपके लिए बनाया है। लेकिन दोस्तों conjunction में फोर का जो अर्थ निकलता है वो निकलता है क्योंकि या चूंकि। अभी एग्जाम्पल के माध्यम से क्लियर होगा। आगे दोस्तों एग्जाम्पल देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। सबसे पहला example, we were happy since we got a job. हम खुश थे चूंकि हमको ये नौकरी मिल गई थी, मतलब हमको एक नई नौकरी मिल गई थी। वी गॉट अ जॉब, हमको एक नौकरी मिल गई थी तो हम खुश थे, चूंकि हम खुश थे, क्योंकि हम खुश थे। वी वर हैप्पी क्योंकि हमको नौकरी मिल गई थी। इसी तरह CM had met all farmers as he wanted to know their problems. CM ने सभी जो फार्मर्स थे उनसे मुलाकात की चूँकि वो जानना चाहते थे उनकी परेशानियां। इसी तरह नीचे लिखा हुआ he was uneducated for he never went in school. वो पढ़ा लिखा नहीं है क्योंकि या चूंकि वो कभी स्कूल नहीं गया। इसी इसके बाद दोस्तों अगला लिखा हुआ stay home because corona can catch you. घर पर रहिए क्योंकि चूंकि कोरोना आपको पकड़ सकता है। तो दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से कुछ conjunction हमने पढ़ने की कोशिश की, conjunction क्या होता है वो जानने की कोशिश की। आने वाली वीडियो में दोस्तों हम conjunction के और प्रकार और जितने भी CONJUNCTIONS होते हैं उनको डिटेल से जानेंगे। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल।